गोपाल गंजिले के हत्वा थाना चित्र में सब्रेजी गोंका रहने वाला परकास कुमार को अपराधियों ने गोली मार दी गायल परकास कुमार को अनमंडली अस्पताल हत्वा में प्रात्मिक उपचार के लिए भरती कराया गया जहां डॉक्टरों ने इस्तिति को गंभीर देखते हुए रेफर कर दिया परीजनों ने बेहतर इलाज के लिए पटना पारस होस्पिटल में भरती कराया जहां उसकी मौत हो गई मौत के सुचना मिलते ही परीजनों में कोहरा मच गया साम में जब सब पहुचा तो परीजनों संग गरामीन उग्रो हो गए एबम मीर गंज में हत्वा मौल पर सब को रखकर आग जनी करने लगे एबम परसासन के खिलाप नारे बाजी किये उनके मांग थे कि 24 गंटे के बाद भी पुलीस परीजनों से नहीं मिली और ना ही अपरादियों की गिरफतारी के लिए कोई कदम उठाई वे लोग जिला पुलीस परादिकारी को बुलाने एबम मौबजे की मांग कर रहे थे आपको बताते चले कि दवीबार के राद अपरादियों ने उससे मुबाइल लूट ली थी जिसके बाद उसने उसका पिछा किया हत्वा आते आते अपरादियों ने खुद को घिरा देख उसे गोली मार कर फरार हो गए जिसका इलाद के दर्मियान मौत हो गई जमीर उल्हक की रिपोर्ट क्यों जम किये हैं और क्या मान है पलो का जाम इसलिए किया है सब्सक्राइब कर देते हैं और मौयजा कितने में कब तक देते हैं सब्सक्राइब कर देते हैं और मौयजा कर देते हैं और मौयजा को पुलिस वाला नहीं गया अभी तक 24 गंड़ में चुकदार भी नहीं गया बुआ है तम आई पैसे मिलेगा इहां इसलिए नहीं गया मुदर हुआ है जाएंगे रात खाएंगे अछाव जाएं उसलिए नहीं धाहिए इस और झेलैंके स्वेट परकेयाह'sके नेता बर ने का सव नहीं है estoy क्या नम है आपका हमारा नम मुके स्कुएल पनित कौन थे आपका ही हमारे भंगने थे